हेलो दोस्तों, मैं हूं Shubham kaushal और आज हम एक बार फिर आपके लिए एक shooting वीडियो लेकर आए हैं। आज हम point thirty O six rifle जो है हमारी, इसे शूट करने वाले हैं। ये हमारी Rifle है, इस पर हमने ये हॉक का Scope लगाया हुआ है, Hawke Sidewinder ये Scope है और ये हमारा Ammunition है जो हम इस्तेमाल करने वाले हैं। Sellier & Bellot 180grain soft point. Soft point वैसे हंटिंग के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन जैसा आपको मालूम है यहाँ हंटिंग अलाउड नहीं है, तो हम इसको टारगेट पे शूट करने वाले हैं। आज ये कंप्यूटर का जो पुराना monitor है ये हमारा टारगेट रहेगा। इसको हम 30-06 Rifle से शूट करके देखेंगे इसको कितना डैमेज कर पाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी पुराना है, ख़राब हो गया है, हमारे किसी काम का नहीं रहा है। और ये हमारा दूसरा टारगेट है, मोटी सी लकड़ी है, इसको हम शूट करेंगे, देखते हैं गोली आर पार हो पाती है या नहीं। देख सकते हैं आप, काफ़ी मोटा है ये। ये हमारा खेत है, इसके दूसरी तरफ ये जो आपको दीवार दिख रही है, यहाँ पे हमने अपना टारगेट लगाया हुआ है। ये यहाँ से लगभग 70-80 मीटर पे टारगेट है। तो चलिए शूट करके देखते हैं क्या होता है। चलिए अभी monitor को शूट करके देखते हैं क्या होता है।
ये था हमारा दूसरा टारगेट। इस पे गोली यहाँ हिट हुई और यहाँ से गोली का एक टुकड़ा यहाँ से एग्जिट हुआ है, छोटा सा छेद है, बाकी गोली का काफ़ी हिस्सा अंदर ही रह गया है।
तो चलिए एक गोली और शूट करके देखते हैं क्या होता है। टारगेट लगभग सेफ रह गया था थोड़ा, इसकी धज्जियाँ उड़ा देते हैं। चलिए दोस्तों, ये हमारे टारगेट थे। ये पहले लकड़ी का जो फट्टा था, इस पे ये हमने निशान लगाया हुआ था और ये हमारी गोली इससे थोड़ा नीचे हिट हुई। ये देखिए, यहाँ से गोली निकली हुई है, बाहर निकली है। और ये हमारा दूसरा टारगेट। पहली गोली इस पर यहाँ नीचे हिट हुई थी, फिर उसके बाद हमने दोबारा शूट किया था तो ये दूसरी गोली यहाँ बिल्कुल सेंटर में लगी। और देखिए इसकी क्या हालत कर दी है इसने। ये देखिए गोली यहाँ यहाँ से एग्जिट हुई है, एक ही गोली एग्जिट हुई, दूसरी शायद यहाँ से इसका एक गोली का एक टुकड़ा एग्जिट हुआ हुआ है। हमारी shooting जो है वो पूरी हो चुकी है। उम्मीद करते हैं आपको मज़ा आया होगा। तो अगर मज़ा आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।